Good morning students, how are you? Today we have Hindi class. बच्चों, मैं आपसे कुछ कहना चाह रही थी कि हर बच्चे को डेली क्लास अटेंड करनी है और होमवर्क अपना डेली बुक पे भी करना है और कॉपी पे भी करना है। सभी को हमें कोऑपरेट करना होगा। इस तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप हर स्टूडेंट डेली अटेंडेंस लगाएँ और होमवर्क को डेली चेक करें। तो आज हम आपको हिंदी का नया चैप्टर करवाने जा रही हूँ मैं। लेसन है सिक्स नुक्ता। इसमें हम आपको बताएँगे कि नुक्ता शब्द क्या होते हैं। तो ध्यान से देखिए, नुक्ता शब्द होते हैं जिसका अर्थ होता है बिंदु। <clears throat> उसकी पहचान बहुत आसान है। जैसे ये देखो, ज के नीचे बिंदु है, फ के नीचे भी बिंदु है। शब्द कई एक जैसे होते हैं लेकिन उनके मीनिंग अलग अलग होते हैं। जैसे इसकी पहचान कैसे होती है, ज, क, ख। तो इसके नीचे अगर हम बिंदु लगा दें तो बन जाएगा ज, क, ख। चेंज हो जाता है, मतलब स्वर चेंज हो जाते हैं। अब देखो इसके नीचे लिखे हुए हैं फ्रेम, फिल्म, मरीज, मजदूर। इसके अंदर बिंदु की आवाज़ आती है ना। अब देखो, बोलो साफ, माफ, जरा, सजा, तेज, मेज, फायदा, फैसला, आवाज़, कागज़, ज़मीन, जहाज़। अभी देखो इसमें जो आपको मैं बताती हूँ, इसमें जो शब्द होते हैं नुक्ता शब्द, इनकी पहचान क्या होती है, क, ख, ग, ज, फ। तो अब नीचे जब बिंदु लगा देंगे तो चेंज हो जाएगा, क, ख, ग, ज, फ। इसकी अब जो है इसका स्वर चेंज हो जाएगा। अब एक राज होता है, राज क्या होता है, रहस्य। और एक होता है राज, राज क्या होता है, शासन। जैसे खाना, खाना होता है भोजन, और खाना होता है तय खाना, मैं खाना। तो आपको बड़े ध्यान से इस लेसन को पढ़ना है और समझना है। Thank you.